गेहुं की खरीद का समय नस्दीक है शुरू होने वाली है और ऐसे में आरती जो है दो-डो घंटे की हर्ताल पे जाने वाले हैं यह सरकार ने पिछले दो सालों से जो हमारा कमीशन आता था 5% वह गठा के 46 रुपीज फिक्स कर दिया जिससे हम आरेक आरतिक को दो से तीन लाग रुपे का नुकसान हो रहा है और जो फसले हमारे थुरू बिखती थी जैसे सर्च होगी या कॉटन होगी वह उन्होंने डिरेक्ट लेनी शुरू कर दिया इससे आरतिक नुकसान हो रहा है और जो हमें कमिशन मिलती थी पिछले 18 सालों से मिलती थी 18 सालों में देखो मेंगाई कितनी बढ़गी है और आप कितनी आमें कम मिलना शुरू हो गया और दूसरा है उन्होंने यूपी जो हमारी फसल आती थी वह बंद कर दिया के भी आम यूपी फसल नहीं आने देंगे जब उन्हें पोटल बना दिया है पोटल फसल भी करी है तो उसका तो मतलब भी होना चाहिए जो आएगी वह सरकार मस्टर्ड वगेरा की फसल मस्टर्ड और कॉटन की वह डिरेक्ट लेनी शुरू करती है तो आप लोग घरताल पे जाएंगे ऐसे में कहीं ना कहीं किसानों को भी काफी प्रोब्लम होने वाली है अगर बात करें कब से स्टार्ट होने वाली है क्या टाइमिंग्स रहने वाली यह एक तारिक से पांस तरीक तक वारत धर्णा प्रदर्शन है और यह ग्यारा बज़े से एक बज़े तक दो गंडे पांच तारिक तक रेगुलर 11 गया 11 तो आप देख सकते हैं किस तरीके से फिलाल परदेश भर से जो है आरतियों को ये चीज नोटिफाई करवा दी गई है कि पांच दिन के लिए जो है ये धरना परदर्शन रहने वाला है दो घंटे का था कि किसानों को भी बहुत जादा प्रॉब्लम ना हो परदेश भर से आर एक्षन है 25 मही को उससे पहले हम अपने रन निती बढ़ाएंगे और उसमें देखते हैं क्यों अगर इसका कोई सिल्यूशन जल्दी से जल्दी नहीं निकलता है तो आरतियों का कहना है कि वोट की चोट भी इस बार सरकार को खानी पड़ सकती है आरतियों की तरफ से आरति की साथ खरीत को लेकर जो बंद कर दी गई डायरेक्ट आरतियों से उस पर जो है सरकार एक बर विचार जरूर करे और जल से जल इनकी मांगे पूरी की जा सके लाई तो स्वीरे आप देख रहे थे मेरे अन नीरा मांटा के साथ टिप टॉप हर्याना पर धन्यवाद